जन्ता दल्यू के प्रदेश अध्यक्ष श्री उमेश सिंग कुश्वाह जी और मंच संचालन कर रहे हैं श्री धर्मेंद्र कुमार चंद्रबंसी जी प्रदेश अध्यक्ष अति पिछड़ा प्रकोष्ट जदियू और यहां पर उपस्तित हैं पुर्व राष्टिय अध्यक्ष जन्ता दल्यू लोग सभा में संसद्य दल के नेता और मानिय सांसा स्री राजिय रंजन सिंग उर्पललन सिंगी और यहां पर राज्य सभा संसद्य दल के नेता और पाठी के राष्टिय महासचीप मानिय सांसा और जन्नाय करपुरी ठाकुर जी के सुपुत्र स्री रामनाथ ठाकुर जी और यहां उपस्तित जन्ता दल्यू के राष्टिय उपाध्यक्ष सा सांसा स्री बसिस्त नरायन सिंग जी जन्ता दल्यू के राष्टिय सलाकार सप्रवक्ता श्री केसी प्यागी जी श्री मंगनीलाल मंडल जी श्री बिजंद्र प्रसाद दियादव जी मानिय मंत्री उर्जा विभाग श्री विजे कुमार चोधरी जी मानिय मंत्री वित्विभाग श्री महस्वर हजारी जी उपाध्यक्ष बिहार विधान सभा जनाप अली अश्रप फात्मी साहाप रास्टिय महासरचीप पुर्व केंद्रिय राज्य मंत्री श्री स्रवन कुमार मानिय मंत्री ग्रामिल विकास भाग श्री असुक चोधरी जी मानिय मंत्री भवन निर्मान भाग श्रीमत्य लेशी सिंग मानिय मंत्री खाजुंग भुक्ता संदक्षन विभाग श्रीमदन सहने जी मानिय मंत्री समाज कल्यान विभाग श्रीमत्य सीला मंदल जी मानिय मंत्री परिवहन विभाग जमाखा साहब मानिय मंत्री अल्वसंक्यक कल्यान विभाग श्री सुनील कुमार जी मानिय मंत्री मद्निसे दुद्पादियों निवन्दन विभाग जैन्त राज जी मानिय मंत्री लगुयों जलसन साधन विभाग रतनेश सदा जी मानिय मंत्री रुसूचित जाती जन जाती कल्यान विभाग श्री सुमित कुमार जी माने मंत्री विज्ञान और प्रावधी की भाग श्री हरी नरायन सिंग जी सदस्य बिहार विधान सभाग श्री नरेंद्र नरायन यादब जी सदस्य बिहार विधान सभाग यहां उपस्तित सभी सांसद गन, सभी विधायक गन, सभी विधान पार्षत, जनता दल्यू के सभी रास्चिये पतादिकारी, प्रदेश के सभी पतादिकारी गन, जनता दल्यू के सभी जिलाद ध्यक्ष गन, अब इहार के कोने कोने से आये हुए चन प्रत्रिधी गन, कारे नेतागन और यहाँ पर उपस्तित प्रिंटों में इलेक्रोनिक मीडिया के पतरकार मित्रों चायकार बंदों और इस पूरे कारेक्रे में उपस्तित बहनों एवं भाईयों यह बड़ी खुसी की बात है और अब मैं देख रहा हूं कि कितनी बड़ी संख्या में लोग उपस् अब यहांप पर उपस्तित हैं और जो मैं आ रहा था रास्थे भर दोनों तरफ लोग खड़े हैं कि यहां पर तो है लेकिन रास्ते भर इतनी बड़ी संख्या में सब लोग यहां पर उपस्तित हुए है हम सबेरे से ही देख रहे हैं जब साढ़ेंदस में रास्तिय कारेक्रम था जो जहां वो रहते थे वहां गये थे आ फिर उनके गाउं में गये तो सब जगा ये चारो तरफ से और वही तरफ रामना ठाकुर जी उन्हीं के गाउं पर गए और वही साथी आते हैं हर साल जब भी कारेक्रम रहते हैं सब कारेक्रम में हम जाते रहते हैं तो सब लोग वहां बड़ा खुस रहते हैं और वहां पर उनके घर में जा करके परिवार के सब लों से मिलते हैं और इतनी बड़ी संख्या में वहां भी लोग रहते हैं और वहां देखिए अनेक धर्म के लोग, पांच धर्म के लोग पूजा पाश करते हैं, तो सब में हम सुनते हैं, सब का साविल होते हैं, और हर जगा आते हैं, यहां पर लोग कारेकर्म कर दिये थे, का रहत है कि भाई हम तो पहले ये तीनों करने के बाद ही हम यहां आएंगे, और हम इतनी बड़ी संख्या में लोग आये हैं तो सत्मुच आज बहुत खुशी की बात है कि आज उनके सौवे दिवस के अफ़सर पर आप सब लोग यहाँ पर पधार चुके और अब एक और खुशी की बात है कि जन्नायक करपुरी ठाकुर जी को भारत रत्म भी प्रदान किया अब आप जन्नायक को भारत रत्म प्रदान करने के लिए तो हम तो सुरू से कह रहे हैं आप अगर देखियेगा तो जब हम लोग की सरकार बनी है 2005 में तो 2006 के बाद 2007 से ले करके आई 2023 तक हर साल पहले कॉंग्रेस की सरकार या और की सरकार बाद में अभी जो सरकार है इन साम लोगों को हम अनुरोद करते रहे लिखते रहे कि भाई जन्नायक करपुरी ठाकुर जी का भारत रत्म प्रदान किया जाए आभी लोग नहीं करते थे लेकिन कल कर दिया है तो मुझे फुसी है मैं इसके लिए केंद्र सरकार को और प्रदान मंत्री जी को भी मैं करता चल गया है कि जन्नायक करपुरी ठाकुर जी का काम इतना तेजी से हुआ और हम लोग सुरू से ही उनके काम को आगे बढ़ाने के लिए जितना काम किये हैं तब सब को लगने लगा है कि अगर उनकी इज़त करेंगे तब ही जाकरके उनको भी कुछ मिल सकता है तब जो कर दिए जिस क्विश करतें बुझे तो खुषी है ति बदाई नहीं नहीं ल दिनों से हम लोग मांग कर रहते आप इसरी चीज मत कहिएगा कि हम लोग की मांग थी आप खुदे कहिएगा कि वही कर दिये हैं लेकिन तब भी आपको हम बढ़ाई देते लेकिन हम लोग अम लोग को सुरू से करते रहे और जन्नायकर पुरी ठाकुर्जी के सब काम को आज जन्नायकर पुरी ठाकुर्जी अपने किसी परिवार को कुछ करते थे आज कर लोग परिवार का लोग कितना पढ़ता रहता हां नेता बनता आज जब उतने बड़े नेता थे वो अपने किसी लड़के को करने ने जो चले गए तब हम इनको जो रामनार ठाकुरजी को जब उच चले गये तो हमीर होगे रामनार ठाकुरजी को आगे बढ़ाए। यहां पर मंतृ रहे ज़ब कुछ रहे। आजकल राज सभा के सदस्ये हैं और वहां पर पार्टी के तो जन्नल सेक्रेटरी में हैं पार्टी निता भी है अहर तरह से उनका इंज़त हम लोग करते हैं लेकिन आज कर तो बहुत लोग अपने परिवारें को बढ़ाते रहता हैं लेकिन आप समझ लिजिए कि जन्नाय कर्पुरी ठाकुर्जी कभी भी अपने परिवार को नहीं बढ़ाए और एक ही बात जान लेजिए को याद रखिए कौन क्या बोलता है बोलते रहे हमको उसे कोई लेना देना नहीं लेकिन भाई इतनी बड़ी संख्या में जो सभी जातियों के और खास करके पुछा आती पिछड़ा और उहोंने कितना बड़ा काम किया आप बताइए जब उनको मौका मिला